इस वीडियो में आज आपको बताऊंगा कि आपने government of France से फाइनेंशियल assistance housing के लिए कैसे लेनी है और ये अमाउंट वेरी करती है 100 से 300 euro. And it doesn't matter कि भाई आप क्या स्टूडेंट हैं या नहीं हैं, आप बैचलर्स कर रहे हैं, मास्टर्स कर रहे हैं या पीएचडी कर रहे हैं, it doesn't really matter क्योंकि ये अमाउंट हर किसी को मिलती है। Keeping the fact in mind कि भाई आपकी डॉक्यूमेंटेशन सही है, आप जिस रेजिडेंस में रह रहे हैं वो eligible है इस housing assistance के लिए और आपने सही तरीके से अप्लाई किया हुआ है। तो इस वीडियो में आपके साथ आज शेयर करूंगा कि आपने किस तरह फाइंड करना है कि आपको कितने अमाउंट मिलेंगे अकॉर्डिंग टू your profile, क्योंकि ये हर प्रोफाइल के लिए डिफरेंट होती है अमाउंट। तो इस वीडियो में मैं आज आपके साथ कैलकुलेटर के साथ थ्रू आपको स्पेसिफिकली बता रहा हूँ कि आप किस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं अपने लिए एग्जैक्ट अमाउंट। ये है आपके लिए हेल्पफुल होगा क्योंकि अगर आप France में ऑलरेडी हैं या France में आएंगे इन the future तो आपको मालूम होगा कि अगर आप इतनी की रेजिडेंस ले रहे हैं तो आपको इतनी अमाउंट government की तरफ से मिलेगी, तो आपका बजट जो है वो काफ़ी फ्लेक्सिबल हो जाएगा। दूसरी चीज़ जो आपको बता रहा हूँ कि आपको कैसे पता होगा कि भाई कौन सी रेजिडेंस eligible है housing के assistance के लिए या कौन सी रेजिडेंस eligible नहीं है, क्योंकि सारी रेजिडेंसेज eligible नहीं होती। तो अगर आप ऐसी उस रेजिडेंस पर चले जाते हैं जो कि eligible नहीं है तो फिर ऑब्वियसली आपको government की तरफ से ये अमाउंट नहीं मिल रही होगी। तीसरी चीज़ जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो होता है Documents. कौन से Documents चाहिए होंगे जो कि आप जिसके थ्रू अप्लाई करेंगे और आपको ये मिलेगी assistance, क्योंकि ये जो प्रोसेस होता है वो काफ़ी स्लो होता है। तो मसला ये होता है कि आप ना डॉक्यूमेंट सही तरीके से तैयार करके देते नहीं हैं तो फिर वो जो होता है भाई वो आपसे दोबारा Documents मांगते हैं, जब आप दोबारा देते हैं तो मसला ये होता है कि भाई वो काफ़ी डिले हो जाता है, ठीक है। तो मैं आपको आज बताऊंगा कि आपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट सही तरीके से देने हैं ताकि आपका मसला हल हो जाए। ये Documents मेजोरिटी आपके जो हैं ऑब्वियसली France में आपको आके मिलेंगे, लेकिन कुछ Documents आपको अपने होम कंट्री से भी लेकर आने होंगे जो कि आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप पाकिस्तान से हैं तो आपको पाकिस्तान से भी कुछ Documents चाहिए होंगे जो कि मैं आपके साथ वीडियो में शेयर कर रहा हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं आप इस वीडियो को देखते रहें क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और ये one of the important videos है मेरे चैनल पर। और इंशाल्लाह ये एक ऐसी चीज़ है कि ऑब्वियसली अगर आप France आते हैं तो ये चीज़ आप आपको मिलेगी ही मिलेगी। सो ये एक श्योरिटी है अगर आप हर चीज़ सही तरीके से करें। साथ साथ मैं आपको बता दूं कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि आपने अपने एक्सपेंसेस को किस तरह मैनेज करना है और आपने अपनी लिविंग कॉस्ट को किस तरह मैनेज करना है France में। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी वो वीडियो देख लें क्योंकि वो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। और मैंने बहुत ज़्यादा लातादाद कंटेंट शेयर किया हुआ है इस चैनल के ऊपर, आप जाकर देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा कंटेंट आपके लिए रेलिवेंट होगा और आप उसको इम्प्लीमेंट करके एक अच्छा सा अपने एप्लीकेशन बनाकर या फिर अपनी जो जर्नी है France आने की उसको आसान कर सकते हैं। तो चलें अगर आप बात करते हैं कि आपको कितनी housing assistance मिलेगी तो मैं आपको बताता चलूँ ये according to your profile vary करता है। आप स्टूडेंट हैं या नहीं हैं, या फिर आप पीएचडी के स्टूडेंट हैं, मास्टर्स के स्टूडेंट हैं, किस रेजिडेंस में रह रहे हैं, तो सारे फैक्टर्स कंट्रीब्यूट करते हैं टुवर्ड्स this housing assistance. इस housing assistance को हम यूजली कहते हैं CAF, ठीक है, ये government की तरफ से मिल रही होती है। और दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो है आप कैलकुलेट कर सकते हो अपने लिए कि भाई आपको कितनी मिलेगी अकॉर्डिंग टू your factors. इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी शेयर कर दूंगा। मैं अभी आपको स्पेसिफिकली बता भी रहा हूँ कि आपने किस तरह करना है, तो आप इसको फॉलो करेंगे तो आपको एग्जैक्टली अपने लिए आपको अमाउंट मिल जाएगी।
दूसरी चीज़ जो है आपको बता दूं वो ये है कि जो अमाउंट होती है एटलीस्ट अगर मिनिमम भी देखी जाए तो 15 से 20 परसेंट मिल रही होती है आपकी अमाउंट जो आपकी रेंट अमाउंट होती है। सो फॉर एग्जांपल अगर आपका 500-600 रेंट है तो आपको एटलीस्ट 90 से 100 यूरो मिल रहे होंगे आपकी in the terms of housing assistance government की तरफ से, जो कि फिर भी एक अच्छी खासी अमाउंट है। तो अगर आपकी 500 है और आपको 80-90 मिल रहे हैं तो मतलब ये है कि आपको 400 में रेजिडेंस पड़ रही है। और ये मैटर नहीं करता कि आप कौन से रीजन में कर रहे हो, ठीक है, आप किसी भी शहर से बिलोंग करते हो ये आपको अमाउंट मिल रही होती है, बट आपको France में होना चाहिए। तो चलें, जब आप लिंक को ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। तो आपने क्या करना है, इसको स्टार्ट कर देना है। सिंपल सा ये फ्रेंच में आपको आएगा तो आपने टेंशन नहीं लेनी, ट्रांसलेशन यूज़ कर लें या फिर स्क्रीन को फॉलो करते रहें, जो मैं कर रहा हूँ वो भी आप करते रहें। तो जब आप स्टार्ट करेंगे तो आपके सामने सबसे पहले आपने पोस्टल कोड लिखना है। ये पोस्टल कोड जो है आपका एड्रेस होगा, लेट्स से फॉर एग्जांपल किस रीजन में रह रहे हैं France के अंदर, तो उसका पोस्टल कोड आपको होगा। तो आप डमी भी ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप पेरिस में आना चाहते हैं आपकी यूनिवर्सिटी, तो आप पेरिस का कोई कोड यूज़ कर लें। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं अपना कोड यूज़ करूँ सेवन फाइव ज़ीरो वन फोर, तो आपके सामने ये पोस्टल कोड मैं कैलकुलेट के ऊपर जाऊँगा तो ये सामने मेरे सामने पेरिस आ जाएगा, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा। अब जो दूसरी चीज़ जो पूछेगा वो आपसे पूछेगा कि भाई आप रेजिडेंस किस में है आपकी, ठीक है, अपार्टमेंट में है, हाउस में है, ठीक है। दूसरी चीज़ क्रूज accommodation में है, क्रूज वालों को भी मिलती है, ठीक है। ये फोयर होता है, इसको अगर फ्रेंच में देखूँ तो इसका मतलब ये है कि मल्टीपल लोग एक ही घर में रह रहे हैं, कॉन्कोलेशन भी इसको कहते हैं। चैम्बर का मतलब है कि भाई स्टूडियो, रूम, ठीक है, रूम विथ बाथरूम, ये सारी चीज़ें जो हैं वो बेडरूम में आ जाता है। फिर सोशल रेजिडेंस आ जाती है और रिटायरमेंट होम आ जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, बाकी लोगों के लिए भी होता है, तो फिर ये उनके लिए होता है। लेकिन आपका जो मेन होगा वो चैम्बर या फिर फोयर या लॉजमेंट क्रूज होगा या फिर अपार्टमेंट होगा, ठीक है। तो आप इसके ऊपर जा सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं अपने बेडरूम की बात करूं, ठीक है, अब इसके बाद देखते हैं, वो पूछते हैं कि भाई वो फर्निश्ड है कि नहीं है, भाई खाली मिला है या फिर आपका you know उसके अंदर सोफ़ा बेड शेड है, तो फर्निश्ड होता है यूजुअली। उसके बाद आपकी देखेंगे कि मंथली रेंट कितना है, तो मंथली रेंट आप निकालेंगे। सो फॉर एग्जांपल आप पे कर रहे हैं सिक्स हंड्रेड, ठीक है। आप फैमिली सिचुएशन अलोन हैं, अकेले हैं या फिर रिलेशनशिप में हैं, तो अगर अलोन की बात करूँ, नंबर ऑफ़ चिल्ड्रन कितने हैं, क्योंकि ये अगर आपके चिल्ड्रन ज़्यादा होंगे तो असिस्टेंस ज़्यादा होगी, ठीक है। तो अगर आपके बच्चे हैं तो मतलब ये है कि भाई ये आपके लिए बेनिफिट है। अभी जो चीज़ आती है भाई कि आपकी इनकम कहाँ से आती है, वेज आती है, आप एम्प्लॉयड नहीं, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट हैं, रिटायरमेंट में हैं या आलमनी रिसीव कर रहे हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, तो आप जो भी आपकी सिचुएशन है, क्योंकि हमारी तो ये सिचुएशन नहीं है लेट्स से, तो अगर आप स्टूडेंट हैं, फॉर एग्जांपल आप फैमिली से इनकम लेकर आ रहे हैं या फिर स्कॉलरशिप में हैं, तो आप नो इनकम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अगर आपको मैं बताऊं, इसको मैं ट्रांसलेट कर लूँ, ये पूछता है कि भाई आप स्कॉलरशिप स्टूडेंट हैं या नहीं हैं, तो ये R S C beneficiary, non scholarship student, scholarship student, R S C का मुझे पता नहीं है, आप इसके बारे में सर्च कर सकते हैं कि क्या है। लेट्स से अगर मैं नॉन स्कॉलरशिप स्टूडेंट हूँ, ठीक है, तो कैलकुलेट करता हूँ, अगर आप स्कॉलरशिप हैं तो आप देख सकते हैं, तो आपको ये कह रहा है कि 200 पर मंथ मिलेगा, ठीक है, 200 पर मंथ, यूरोज़ पर मंथ। आपका अगर 600 रेंट है तो मतलब ये है कि भाई आप सिर्फ 400 पे कर रहे होगे। तो लेट्स से अगर मैं इसके ऊपर बात करता हूँ कि भाई मैं आप सेलेक्ट करता हूँ कि अगर लेट्स से अगर आप स्कॉलरशिप स्टूडेंट हैं, सिचुएशन को मैं चेंज करता हूँ, फिर देखते हैं कि भाई किस तरह होता है, ठीक है। आ, तो अगर मैं इसके ऊपर बात करूँ, स्कॉलरशिप को चेंज करूँ यहाँ पर, लेट्स से यहाँ पे स्कॉलरशिप स्टूडेंट करता हूँ, तो इसको फिर मैं कैलकुलेट करता हूँ, तो लेट्स से मेरे पास कितनी अमाउंट आती है, तो मेरे पास 253 अमाउंट आ रही है यूरोस government की तरफ से, जो कि मुझे एक्सपेक्टेडली अलॉट होगी। अब मैं ये बता देता हूँ, ये आपको एग्जैक्ट शायद ये अमाउंट अलॉट ना हो, ये आपकी प्रोफाइल को स्टडी करेंगे डिटेल से, आपकी एज फैक्टर्स को देखेंगे, कौन से रीजन वगैरह में है, वो तो ऑब्वियसली इन्होंने रीजन्स वगैरह देख लिए हैं, लेकिन मल्टीपल फैक्टर्स ये बाकी भी चीज़ें देखते हैं। तो मैं आपको ये बता दूँ कि शायद ये एग्जैक्ट अमाउंट ना मिल रही हो, थोड़ा ऊपर नीचे, ऊपर तो शायद ना हो लेकिन थोड़ा नीचे आएगा आपको। तो एक्सपेक्टेडली आप देख लें कि 30-40 यूरो का अपने माइंड में रख लीजिएगा गैप, ताकि आपका कोई प्रॉब्लम ना आए। अब ये भी मैटर करता है कि स्कॉलरशिप कौन सी है, ठीक है। अगर आपकी France government की स्कॉलरशिप है फिर आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे, अगर let's say आपको यूरोपियन यूनियन की स्कॉलरशिप है तो भाई फिर आपको पैसे कम मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपके माइंड में रखना चाहिए, स्कॉलरशिप जो है वो France की अगर स्कॉलरशिप है तो फिर उसको वैल्यू ज़्यादा दी जाती है, आपको अमाउंट ज़्यादा मिलेगी, बाहर से मिलेगी तो भाई उस पर अमाउंट जो है वो कम मिलेगी, ठीक है, government की तरफ से। सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा, आपको आइडिया हो गया होगा कि आपने किस तरह कैलकुलेट करना है अपनी CAF की अमाउंट को, कि आपको कितनी housing assistance मिलेगी। और ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, बाकी कंट्रीज़ में आपको ये चीज़ नहीं मिलती। अगर लेट्स से अगर आप 600 यूरो देते हो और आपको 200 250 यूरो वापस मिल रहे हैं, तो दैट मीन्स कि भाई आप 400 350 में रह रहे हो, and this is a huge thing, ठीक है। वैसे ये चीज़ें कॉमन नहीं है। अब दूसरी चीज़ हम ये बात करते हैं कि आपको किस तरह मालूम होगा कि कौन सी जो housing है वो eligible होती हैं और कौन सी housing जो है वो eligible नहीं होती फॉर CAF. अब इसमें ये एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है कि जब भी आप जाते हैं कोई भी रेजिडेंस देखते हैं, लेट्स से अगर आप France के अंदर पेरिस के अंदर देख रहे हैं, एक तो होती है student residences. अब जो student residences होती हैं ना, फॉर एग्जांपल पूरी पूरी कॉलोनीज़ होती हैं, अगर क्रूज में है तो वो तो eligible है, वो तो government का तरीका है, ठीक है। अगर ये प्राइवेट की मैं बात कर रहा हूँ, प्राइवेट में फिर आपका क्या होता है कि आप आ, कुछ जो होती हैं वो स्टूडेंट्स फैसिलिटीज़ होती हैं, ठीक है, वो eligible होती हैं। कुछ होती हैं घर भी eligible होते हैं, ठीक है, उन्होंने रजिस्टर करवाया होता है, लेकिन कुछ जो होती हैं फैसिलिटीज़ वो हो नहीं होती। तो आपको कैसे पता लगेगा? इसका ईजी वे ये है कि जब भी आप अप्रोच कर रहे हैं housing को तो आप उनसे पूछ लें भाई क्या हम या क्या ये फैसिलिटी, क्या ये हाउस eligible है housing assistance के लिए, और इसका आपको कहते हैं APL, ठीक है। तो आप उनसे सिंपली पूछेंगे भाई कि is this facility eligible for housing assistance, bracket में APL, तो वो आपको बता देंगे कि भाई यस eligible है। अगर वो कहीं नहीं तो मतलब भाई eligible नहीं है। तो ये आपने माइंड में रखना है, जब भी आप असिस्ट housing के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपका ये चीज़ आपने पूछनी है ताकि आपको पता हो कि eligible है कि नहीं है। अगर eligible नहीं है तो फिर भाई ये अमाउंट आपको नहीं मिलेगी, ये आपके माइंड में होना चाहिए। तो आपने मेक श्योर करना है कि आप उन्हीं प्लेसेस में आएँ जो eligible हो। और मैं आपको एक अच्छी चीज़ बताऊँ, बहुत ज़्यादा रेजिडेंसीज जो हैं वो ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं, क्योंकि ये चीज़ बहुत कॉमन है, तो वो eligible होती हैं housing assistance के लिए, उन्होंने अपने आप को रजिस्टर करवाया होता है। तो चलिए अगर आप बात करते हैं कि आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए, ठीक है, इस CAF के लिए। तो आपको सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो आपको होम कंट्री से लेकर आना है वो बर्थ सर्टिफिकेट है भाई, कि उसमें लिखा हुआ आप कहाँ पैदा हुए, कौन सी डेट ऑफ बर्थ है ऑब्वियसली, ठीक है। और ये आपने ट्रांसलेट करवाना है फ्रेंच लैंग्वेज में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो CAF है वो कभी भी आपसे मांग सकता है। मुझसे एक साल बाद इन्होंने मांगा था। एंड मैं आपको बताऊं, अगर आप होम होम कंट्री से ट्रांसलेटेड नहीं लेकर आते, मसला पता है क्या होता है, यहाँ पे आते हो आपको ट्रांसलेशन करवानी होती है और हंड्रेड यूरोज़ पे करने होते हैं, ठीक है। होम कंट्री में आपका दस यूरो में ही हो जाता है, यहाँ पर आपका हंड्रेड यूरोज़ आपको देने पड़ते हैं। तो आप कंट्रीज होम कंट्री से ही उसको ट्रांसलेट लेकर आएँ। और दूसरा जो होना चाहिए वो आपका नेशनल लैंग्वेज में, लोकल लैंग्वेज में होना चाहिए, इंग्लिश उर्दू में होना चाहिए। इंग्लिश उर्दू दोनों हैं तो सेम है, हिंदी उर्दू दोनों हैं तो अच्छा है, ठीक है। यानी आप जौन सी आपकी लैंग्वेज है तो उसमें करवा लें, उसके बाद उसको ट्रांसलेट करवाना है आपने फ्रेंच लैंग्वेज में। दूसरा जो डॉक्यूमेंट होता है वो आपका वीज़ा होना चाहिए, France का वीज़ा होना चाहिए, ठीक है। बहुत से लोग let's say Italy आते हैं, फिर उसके बाद France आते हैं। मसला ये है भाई, आप जब France आओगे इटली से तो आपको वीज़ा लगवा के आना है, क्योंकि आप इटालियन वीज़ा पे करोगे तो बहुत मुश्किल है, लोगों को नहीं मिलते। अगर आप France वीज़ा में करते हो तो आपके मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और फ्रेंच वीज़ा ही आपको चाहिए, ठीक है। फ्रेंच वीज़ा ही के थ्रू अप्लाई करना है। लाइक वो कहते हैं कि आप अप्लाई कर सकते हैं इटालियन वीज़ा के ऊपर या किसी और कंट्री के वीज़ा के ऊपर, बट मिलता नहीं है आपको, ठीक है। तीसरी चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको उस वीज़ा को वैलिड भी वैलिडेट भी करना है। जब आप आते हो तो आप वीज़ा को वैलिडेट करते हो, यहाँ पे टैक्स पे करते हो। इसका डिफरेंट तरीके मैं आपके साथ शेयर करूँगा। फिफ्टी यूरोज़ आपको government को देने पड़ते हैं आपको वीज़ा वैलिडेट करने के बाद। आपको उसके बाद हाउस प्रूफ चाहिए, प्रूफ ऑफ रेजिडेंस चाहिए, ठीक है। जिस घर में रह रहे हैं उनसे आपने प्रूफ ऑफ रेजिडेंस लेना है, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। आ, आपके पास नहीं होगा तो आप नहीं पे कर पा आप आप सबमिट नहीं कर पाओगे और आपको ये नहीं मिलेगा, तो वो कंपलसरी डॉक्यूमेंट है। उसके साथ साथ आपको एक रेंट स्लिप चाहिए, जितना आपने रेंट पे किया है तो वो आपको जो हाउस है वो आपको वो प्रोवाइड करेगा, वो आपने प्रोवाइड करना है इस डॉक्यूमेंट्स के साथ। इसके साथ साथ आपको जो है वो स्कूल का इनरोलमेंट लेटर चाहिए होता है, अगर आप किस जिस यूनिवर्सिटी में इनरोल्ड हैं तो उसका जो आपके इनरोलमेंट लेटर है वो चाहिए होता है। साथ साथ आपका स्कॉलरशिप लेटर चाहिए होता है अगर आपकी स्कॉलरशिप लगी हुई है। और मैंने आपको बताया कि जो आपका घर होता है वो आपको प्रूफ ऑफ रेजिडेंस देता है, तो उस प्रूफ ऑफ रेजिडेंस में दो तीन चीज़ें होती हैं। तो एक तो आपका कॉन्ट्रैक्ट होता है जो उनके साथ हुआ होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ आपकी होती है अतेस्तियों अतेस्ते अतेस्तेसियों दे बर्जमो, ठीक है, इसको भी प्रूफ ऑफ रेजिडेंस कहते हैं। और ये मैं आपके साथ डिटेल में आगे वीडियोस बना के आपको बता रहा हूँ कि ये क्या चीज़ें होती हैं। फिर इसके साथ अतेस्तियों अतेस्तेसियों दे फोयार होता है, ठीक है, वो भी एक तीस तीसरी अटेस्टेशन होती है। तो आपने सिंपली क्या करना है, जिस घर में भी रह रहे हो ना, तो आपने क्या करना है कि आपने उसको जब ईमेल करें तो उनको कहना है कि भाई हमने CAF के लिए अप्लाई करना है तो हमें प्रूफ ऑफ रेजिडेंस चाहिए, ठीक है। वो आपको ये सारे प्रूफ्स दे देता है, तो फिर आपने उसको सबमिट करवाना होता है। तो अगर आपको इसके नाम भी नहीं पता, अगर आपको आइडिया भी नहीं है तो इसका कोई मसला नहीं है, आप उनको कहें, क्योंकि उनका ये कॉमन चीज़ है तो उनको पता होता है कौन कौन से प्रूफ ऑफ रेजिडेंस चाहिए जो उनको प्रोवाइड करने हैं। तो वो आप भाई सिंपली सी आप उनसे कहें कि भैया मैंने CAF के लिए अप्लाई करना है, तो वो आपको हेल्प कर देंगे, वो आपको प्रोवाइड कर देंगे सारे documents. सो I hope कि आपको ये समझ आ गई है कि भाई क्या documents कैसे, कौन कौन से documents चाहिए, और उसके साथ साथ आपने देखना किस तरह है कि आपको कितनी अमाउंट मिलेगी, कौन कौन सी जो फैसिलिटीज़ हैं वो eligible हैं और कौन कौन सी फैसिलिटीज़ eligible नहीं हैं। तो इससे पहले कि आप मुझसे पूछें, मैं आपको बता दूं कि नेक्स्ट वीडियो में और आने वाली वीडियोस में आपको बताऊंगा कि आपने किस तरह अप्लाई करना है इसके लिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं आपको डिटेल से बता रहा हूँ कि आपने किस तरह अप्लाई करना है इस CAF के लिए। और ये जो है ऑनलाइन तरीका ही है सारा, खुद आप खुद ही अप्लाई कर सकते हैं, तो इसमें कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। तो इंशाल्लाह मैं आपको आने वाली वीडियोस में ओवर the time बता रहा हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस चैनल के साथ एसोसिएटेड रहें। इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपके साथ दोबारा किसी नई वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।